गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं दीपा रावत आज आपके लिए लेके आई हूँ क्लास एट्थ की मैथ्स चैप्टर नाइन बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। ठीक है, आज हम नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, बीजीय व्यंजक एवं सर्वसमिकाएँ। बच्चों सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये भाई व्यंजक, ये शब्द मैंने बोला, ये व्यंजक होता क्या है? यानी कि व्यंजक जो है, व्यंजक का जो निर्माण होता है वो क्या होता है, चरों और अचरों की सहायता से मिलकर होता है। ठीक है, जब चर और अचर मिलते हैं तब क्या होता है, व्यंजक का निर्माण होता है। आपने जनरली ऐसी इक्वेशंस देखी होंगी कि इस टाइप के एक्सप्रेशंस आपने देखे होंगे, जैसे two y minus five x plus three, two y plus four, y plus three, इस टाइप के कुछ भी। ठीक है, जिसमें एक क्या होगा आपके पास, चर होगा और दूसरा क्या होगा, अचर होगा। चर कौन सी चीज़ें होती हैं इनमें, जैसे मैंने बोला कि टू वाई माइनस फाइव, इसमें चर क्या है, वाई इस इक्वेशन में क्या है, इस एक्सप्रेशन में वाई क्या है, चर है, और जो अचर है वो क्या है, टू है और फाइव है। चर का मतलब ये है कि जिसका मान फिक्स नहीं है, जिसका मान बदलता रहेगा, हम अपनी मर्जी से y का मान कुछ भी रख सकते हैं। ठीक है, और ये दो और पाँच क्या है, फिक्स नंबर हैं, हम इनको चेंज नहीं कर सकते हैं। उसी प्रकार x प्लस थ्री है, x क्या है इसमें, चर है, और थ्री क्या है, अचर है। X की जगह में मैं ज़ीरो रख सकती हूँ, वन रख सकती हूँ, टू रख सकती हूँ, कुछ भी रख सकती हूँ। ठीक, यानी कि जो हमने एक्सप्रेशंस पढ़े इनमें क्या पढ़ा हमने कि x और y के असंख्य मान हो सकते हैं। X और y जो हमने लिए चूज़ करे, इनमें क्या है, इनके बहुत सारे कुछ भी मान हो सकते हैं, असंख्य मान हो सकते हैं। ठीक है, व्यंजक के चर का मान बदलने पर व्यंजक का मान बदल जाता है। अगर मैं इनके चरों का मान बदल दूं तो इनका भी जो है मान क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। सपोज मैं यहाँ पर क्या कर लूँ, x की जगह मैं वन रख लूँ तो इसका मान क्या हो जाएगा, वन प्लस थ्री फोर हो जाएगा। X का मान अगर मैं टू रख लूँ तो टू प्लस थ्री फाइव हो जाएगा, यानी कि इस व्यंजक का ही मान बदल जाएगा अगर मैं क्या करती हूँ, चर का मान बदलती हूँ। ठीक है, तो ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ थी। अब आता है हमारे पास नेक्स्ट चीज़ जो हमें क्वेश्चंस, जिसके बेस पे आपके पास क्वेश्चंस आएंगे, वो है आपके पास पद, गुणनखंड एवं गुणांक। हमारे पास कोई व्यंजक दिया होगा क्वेश्चन में और हमें ये बताना होता है कि उसमें कितने पद हैं, यानी कि वो कितने पदों के मेल से वो बना है। तो सबसे पहले अगर मैं एक उदाहरण लूँ यहाँ पर, आपको उदाहरण से ज़्यादा ही क्लियर होगा। मैंने लिया कि four x plus five, four x plus five, देखो इनके बीच में किस कौन सा चिन्ह है, धन का चिन्ह है, योग का चिन्ह है, जोड़ का चिन्ह है, है ना। तो यानी कि इससे पहले भी एक चीज़ है और इसके बाद भी एक चीज़ है। तो ये ऐसे कितने कितने प्लस के इधर कितने नंबर्स हैं, वन, और प्लस के बाद भी कितने हैं, वन, यानी कि एक पद तो ये हो गया फोर एक्स और प्लस के बाद भी क्या है, फाइव, तो अगला ये हो गया, यानी कि वन प्लस वन कितना हो गया, टू। तो इसमें दो पद आ रहे हैं। ऐसी कोई दूसरा क्वेश्चन होता है उसमें तीन पद भी हो सकते थे, उसमें एक प्लस का चिन्ह और होता या एक माइनस का चिन्ह और होता और उसके आगे भी कोई आपको कोई दूसरा नंबर दिया होता। ठीक है, तो यहाँ पे केवल मैंने दो वाले का उदाहरण लिया, तो इसमें पद क्या आ जाएंगे, दो, और गुणनखंड मैंने बोला, यानी कि गुणनखंड का क्या मतलब है कि, कि कौन दो नंबर्स ऐसे हैं कि जो आपस में गुणा होके आए हैं, जैसे फोर एक्स है तो फोर के साथ क्या गुणा हो रखा है इसमें एक्स। जो फोर एक्स है ये क्या है, इसका गुणनखंड क्या है, इसमें गुणनखंड वाला नंबर कौन सा है, फोर एक्स है। क्यों? क्योंकि इसमें फोर गुणा आ गया एक्स है, ठीक है। अगली चीज़, अगर मैं अगला उदाहरण आपको बता रही हूँ कि गुणांक का, अगर हमें अगला बताना है कि गुणांक क्या है, इसमें गुणांक क्या है, गुणांक वो होता है कि जो एक्स वाई के आगे है। अगर मैं बोलूँ कि सेवन एक्स वाई मेरे पास क्वेश्चन है तो इसका गुणांक क्या है, इस सवाल में गुणांक क्या है, जिस नंबर से गुणा हो रखे हैं वो उसका गुणांक है। तो ये किस नंबर से गुणा हो रखे हैं, ये हो रखे हैं सेवन नंबर से गुणा, है ना। तो इसका जो गुणांक हो जाएगा वो हो जाएगा सेवन, यानी कि इसको हम कहते हैं न्यूमेरिकल कोफिशिएंट भी हम इंग्लिश में कहते हैं या संख्यात्मक गुणांक भी हम इसको बोलते हैं। अगर मेरे को केवल इस फोर एक्स होता और मेरे को फोर एक्स का गुणांक बताना था तो क्या होता इसका गुणांक फोर होता, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन हम करेंगे तो उससे आपको ये चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी। अब जो हमारे पास नेक्स्ट चीज़ आती है इसमें, वो होते हैं हमारे पास कि हमें ये पहचानना होगा क्वेश्चन में कि कौन सा व्यंजक एक पदीय है, द्विपदीय है, त्रिपदीय है या बहुपदीय है। यानी कि बहुत सिंपल है, नाम से ही ये क्लियर है कि जिस व्यंजक में केवल एक पद होगा, जिस व्यंजक में केवल एक पद होगा वो क्या हो जाएगा, एक पदीय व्यंजक। अगर मैं जैसे सेवन एक्स वाई था मेरे पास एग्जाम्पल में, केवल आपको सेवन एक्स वाई दे रखा है तो आपको बताना है कि इसमें कितने पद हैं, इसमें ना कोई प्लस है ना कोई माइनस है, ना इसमें कोई जुड़ा है ना कोई इसके साथ घटा है, तो कौन सा कितना पद, केवल कितने पद हैं इसमें, एक पद है। अगर मैं बोलूँ कि दो पदीय का उदाहरण क्या होगा, जैसे अभी हमने करा भी question four x plus five, ये दो पदीय था। उसी प्रकार तीन पदीय अगर मैं बोलूँ A plus B plus C, ये तीन पदीय हो जाएगा। और बहुपदीय होता है कि क्या होता है जिसमें एक से भी अधिक पद आते हैं, बहुपद नाम से ही क्लियर है कि ये क्या हो जाते हैं, बहुत सारे जिसमें पद होते हैं हम उनको क्या बोलते हैं, बहुपद बोलते हैं। तो अब हम प्रश्नावली शुरू करेंगे। आपको ये चीज़ें जो मैंने अभी इंट्रोडक्शन में बताई इन्हीं का प्रयोग हम प्रश्नावली में करेंगे तो आपको ये चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ आएंगी। तो बच्चों शुरू करते हैं प्रश्नावली 9.1, प्रश्नावली 9.1। इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक के पदों एवं गुणांकों को पहचानिए। आपको ये बताना है कि इसमें पद कितने हैं और इनके गुणांक क्या हैं, ठीक है। तो पहला है आपके पास five x y z square minus three z y. तो पद कितने हैं भाई, माइनस का चिन्ह है, माइनस के इधर भी एक है इधर भी एक है, तो एक पद ये हो गया, एक पद ये हो गया, एक पद ये है, एक पद पूरा काउंट करेंगे हम, इस एक पद ये हो जाएगा, एक पद ये हो जाएगा, यानी कि कितने पद हैं, दो पद हैं। कौन कौन से, five x y z square, यहाँ पे लिख भी दिया मैंने कौन कौन से पद, ये पद है और ये वाला पद है। अब इन पदों का गुणांक देखना आपको कि आपको five x y z square का आपको अगर गुणांक देखना है तो इसका गुणांक ये किस नंबर, इसमें नंबर क्या है, किस नंबर से गुणा हो रखा है, फाइव से गुणा हो रखा है, है ना। तो इसका गुणांक क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। उसी प्रकार Minus three z y, minus three z y का गुणांक क्या हो जाएगा? माइनस थ्री से गुणा हो रखा है ना, जेड वाई किससे गुणा हो रखा है? माइनस थ्री, इसमें नंबर क्या है? माइनस थ्री है, तो ये क्या हो जाएगा इसका गुणांक? Minus three. उसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, इसका सेकंड पार्ट है one plus x plus x square. इसमें पद कितने हैं? आप सबसे पहले इसमें पद देखिए, देखो एक पद, दो पद और ये तीन पद। पदों की संख्या कितनी हो गई इसमें? तीन। कौन कौन से हो गए भाई? वन, एक्स और एक्स स्क्वायर। तो वन तो अपने आप में खुद ही एक नंबर है, इसका हमें गुणांक वगैरह करने की जरूरत नहीं है। हम इन चरों, चरों की इन, इन चरों का देखते हैं ना गुणांक, तो एक्स का गुणांक क्या हो जाएगा? जब एक्स के आगे कोई भी नंबर नहीं होता, यानी कि यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं दिया है ना, तो हम क्या लेते हैं यहाँ पे वन, क्योंकि वन के साथ मल्टीप्लाई होके भी क्या आएगा, ये एक्स ही आएगा, वन एक्स या एक्स ही होगा, ठीक है। तो जो एक्स का गुणांक आएगा वो कितना आएगा? एक्स आएगा। उसी प्रकार एक्स स्क्वायर के आगे भी आपको कोई नंबर नहीं दिख रहा है, जब कोई नंबर नहीं दिख रहा है तो क्या होता है, आप जीरो नहीं करेंगे उसको, आप क्या करेंगे वन, क्योंकि वन के साथ ही मल्टीप्लाई होके गुणा होके वो ही नंबर वो बना होगा, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक जो हो जाएगा वो भी क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर थर्ड है four x square y square minus four x square y square z square plus z square. सबसे पहले आप इसमें पद देखिए कितने पद हैं, एक पद ये पूरा, दो पद और ये तीन पद। पद कितने आ गए इसमें? तीन। कौन कौन से, मैंने यहाँ पे लिख भी दिए हैं वे कौन कौन से पद हैं। Four x square y square minus four x square y square z square minus z square. अब आपको इनके गुणांक बताने हैं। इसका गुणांक है एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का गुणांक है, किस नंबर से गुणा हुआ है? फोर से गुणा हुआ है, तो इसका फोर गुणांक हो जाएगा। ये किस नंबर से गुणा हुआ है? Minus four x square y square z square किससे गुणा हुआ है? माइनस फोर से गुणा हुआ है, तो इसका गुणांक क्या आ जाएगा? माइनस फोर आ जाएगा। उसी प्रकार जेड स्क्वायर के आगे कोई नंबर नहीं है, जैसे अभी हमने पढ़ा था कि एक्स स्क्वायर के आगे कोई नंबर नहीं था, तो क्या था ये, इसका गुणांक वन था। उसी प्रकार जेड स्क्वायर का गुणांक भी क्या होने वाला है? वन होने वाला है, ठीक है। अब करते हैं इसका क्वेश्चन फोर्थ पार्ट, फर्स्ट का ही fourth part, three minus P Q plus Q R minus R P. इसमें पद कितने हैं? वन टू थ्री फोर। पद कितने आ गए इसमें? फोर पद आ गए। कौन कौन से? थ्री माइनस पी क्यू, ये क्यू आर और ये माइनस आर पी। तो जो इसमें पी क्यू का, देखो थ्री को तो लेने की अब जरूरत नहीं है गुणांक में, ठीक है, क्योंकि इसके साथ कोई चर नंबर तो है नहीं ना, चर व्यंजक तो है नहीं इसके साथ, ये सिंपल सा है। पी क्यू वाले को देखो आप, देखो पी क्यू का गुणांक क्या होगा, पी क्यू के आगे कोई नंबर नहीं है तो, और माइनस का साइन भी है, तो ये क्या हो जाएगा इसका गुणांक माइनस वन। क्यू आर के आगे भी कोई नंबर नहीं है और प्लस का साइन है, प्लस का साइन अंडरस्टूड है ये कि प्लस का साइन है, तो इसका गुणांक क्या हो जाएगा, कितना हो जाएगा इसका गुणांक वन, और माइनस आर पी का गुणांक कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये माइनस वन। तो आपके लिए इसके फोर्थ एंड सिक्स पार्ट क्या है, होमवर्क है, आप इनको ट्राई कीजिएगा, नहीं आता तो आप मेरे को पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। आइए शुरू करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर टू है बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में है कि निम्नलिखित बहुपदों को एक पद, द्विपद एवं त्रिपद के रूप में वर्गीकृत कीजिए। कौन सा बहुपद इन तीनों, इन तीन श्रेणियों में से किसी में भी नहीं है। आपको यहाँ पे बहुत सारे व्यंजक दे रखे हैं, बीजीय व्यंजक दिए हैं और आपको बताना है कि कौन से इनमें से एक पदीय हैं, द्विपदीय हैं और त्रिपदीय हैं। तो हम पहला शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास एक पदीय, आप एक पदीयों को चूज़ करिए जिनमें केवल एक पद हो। इसमें दो पद देख रहे हैं आपको, एक पद में ये वाला आ जाएगा थाउजेंड वाला, और इस लाइन में और कोई नहीं है, इसमें भी कोई नहीं है, इसमें भी कोई नहीं है, इसमें है पी क्यू आर, ये भी एक पदीय है, बस एक पदीय वाले यही है, ठीक है। अब दो पदीय वाले चूज़ करिए जिसमें दो पद हैं कि एक्स प्लस वाई जैसे टाइप की चीज़ें, एक्स प्लस वाई, बाकी इसमें कोई नहीं है। फिर अगला ये वाला हो गया, फिर इसमें ये वाला होगा, फिर ये कोई नहीं होने वाला, फिर ये वाला होगा, फिर ये कोई नहीं होने वाला, कोई नहीं, फिर इसमें ये वाला और इसमें ये वाला, ये एक पदीय द्विपदीय आ गए। अब त्रिपदीय में आप देखिए जिसमें तीन पद हैं, जैसे ये वाला हो गया, ये सॉरी ये नहीं, ये तो बहुपदीय में आएगा, इसमें मैं यहीं तक सोची थी, ये नहीं, इसमें ये वाला आएगा, तीन पद हैं इसमें, अगले इसमें तीन पद इसमें हैं, ठीक है। तो ये इसमें आ गए। और अगले इसमें कौन सी चीज़ आ रखी है, इसमें एक टू वाई वाला भी है, टू वाई माइनस, हाँ ये भी त्रिपदीय है, ठीक है। तो ये त्रिपदी में आ गए। अब जो इनमें नहीं, जो छोटी चीज़ें रह गई, तो छोटी चीज़ें कौन सी रह गई, ये वाली और ये वाली, तो जो इनमें तीनों श्रेणी में नहीं है ये दो चीज़ें हैं, ठीक। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर टू भी। तो ये बहुत सिंपल सा टॉपिक था आपका। अब कर तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं question number three. Question number three में आपके पास निम्नलिखित का योग ज्ञात कीजिए। योग मीन्स जोड़, ठीक है, आपको प्लस करना है किन किन को, A B minus B C, B C minus C A, C A minus A B. ये आपको कॉमा कॉमा करके दिए हैं ना, यानी कि एक पद ये है आपके पास, दूसरा पद ये है और तीसरा पद ये है, यानी कि ये सोच लीजिए तीन नंबर्स हैं और आपको इन तीन नंबर्स को जोड़ना है। इसमें पदों के रूप में है कि ये वाला, ये वाला और ये वाला, व्यंजक के रूप में है कि एक व्यंजक ये है, एक व्यंजक ये है, एक व्यंजक ये है, इनको आपको जोड़ना है। तो सिंपल से हैं भाई, एक्सप्रेशंस आपको दिए हैं। A B minus B C एक है, B C minus C A ये दूसरा है और C A minus A B ये तीसरा है। तो इसमें आपको क्या करना होता है कि जो एक जैसे टर्म्स हैं, एक जैसे पद हैं, उनको एक साथ लिखेंगे और जो अलग हैं उनको क्या लिखेंगे, अलग से लिखेंगे। फिर क्या होता है, उनके एक दूसरे के नीचे लिखना होता है उनको। जैसे मैं आपको बताऊं कि मैंने पहला शुरू किया कि A B minus B C, पहला तो मैंने जस्ट ऐसे लिख दिया A B minus B C. अब मैं जब दूसरे को लूँगी तो दूसरे में क्या है, बी सी माइनस सी। अब मेरे को इसमें देखना है कि इसमें बी सी था, बिल्कुल था, इसमें बी सी था, तो बी सी वाले के नीचे मैंने क्या लिख लिया, बी सी लिख लिया। अब सी ए कहीं B C minus C A ऐसे लिख दिया, क्योंकि इसमें सी ए इस वाले में कहीं था नहीं कि जब हम सी ए ढूंढेंगे तो minus C A as it is लिख लिया।
ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है कि जब इसके आगे कोई चिन्ह नहीं होता तो ये प्लस का है, तो यहाँ पे मैंने कौन सा चिन्ह लगा दिया, प्लस का चिन्ह लगा दिया, तो यानी कि plus B C minus C A. अब आपको अगली चीज़ देखनी है इसमें कि C A minus A B, अगली चीज़ क्या है इसमें, सी ए है, तो सी ए इस दूसरे वाले में सी ए है, हाँ, तो इसके नीचे आप सी ए लिख लीजिए। और ए बी कहाँ है इसमें, ए बी इधर पहले वाले के साथ था ना ए बी, तो ए बी को मैंने क्या लिख दिया, आगे लिख दिया, लेकिन ए बी कैसा है, माइनस का ए बी है, तो माइनस ए बी लिख दिया। ठीक है, अब आप देखो वही चीज़ प्लस में है, वही चीज़ माइनस में। अगर मैं बोलूँ वन और वही चीज़ माइनस में माइनस वन है तो कितना बच जाएगा, वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा। अगर वही टू है और अगला चीज़ माइनस टू है तो क्या बन जाएगा, उन दोनों का योग कितना बन जाएगा, टू माइनस टू ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो ए बी और ए बी ने क्या बना दिया, ज़ीरो, क्योंकि वही चीज़ प्लस में है वही चीज़ माइनस में है। Minus B C plus B C, वही चीज़ माइनस में वही चीज़ प्लस, इसने क्या बना दिया, ज़ीरो। फिर वही चीज़ देखो सी ए है, minus C A plus C A, वही चीज़ क्या है, ज़ीरो। कुल आंसर कितना आ गया, ज़ीरो आ गया आपके पास। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपके पास ज़ीरो। उसी प्रकार हम इसके सेकंड पार्ट में बढ़ते हैं। सेकंड पार्ट में बच्चों कि A minus B plus A B comma B minus C plus B C comma C minus A plus A C. तो ये पहला है, जैसे कि पहले वाले को तो एज it is लिख लो, A minus B plus A B, पहला वाला ऐसी है। फिर दूसरे वाले में देखो क्या है, पद क्या है उसमें, बी है, B minus C plus B C. तो बी के नीचे मैंने क्या लिख लिया, जब ये माइनस का बी है तो इसके नीचे ये कौन सा बी आ जाएगा, ये वाला बी आ जाएगा, लेकिन इसके आगे कोई चिन्ह नहीं होता तो क्या माना जाता है, प्लस का। तो मैंने इसको लिख दिया प्लस का बी। फिर इसकी में सी कहीं है नहीं तो माइनस का सी प्लस बी सी, इसको पूरा ऐसे लिख दिया दूसरे वाले को, है ना, क्योंकि इसके साथ इसमें माइनस सी भी नहीं है और बी सी भी नहीं है, तो इसको एज it is लिख लिया। अगली चीज़ क्या है उसमें, C minus A plus A C. अब देखो सी क्या है, है कहीं पे इस वाले के इनमें कहीं सी आया था, हाँ जी आया था, तो इसके नीचे मैंने प्लस का सी लिख दिया। फिर कौन सा है, माइनस का ए, तो ए के नीचे माइनस का ए लिख दिया। और अब इस ए सी इसमें कहीं नहीं है तो ए सी को ऐसे वहीं पे लिख दो या साइड में लिख लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसमें, ठीक है। अब देखो ए ए वालों को अगर मैं सॉल्व करूँ तो ए प्लस का ए माइनस का, तो इसने क्या बना दिया, ज़ीरो, है ना, वो माइनस का बी प्लस का बी क्या बना दिया इसने, ज़ीरो। सी क्या है, माइनस का सी प्लस का सी क्या बना दिया इसने, ज़ीरो। बचे कौन सी चीज़ें रह गई, इनके साथ के लिए माइनस नहीं था ना, इनका अपोजिट कोई नहीं था, ए बी के साथ के लिए माइनस ए बी तो था नहीं, तो ए बी ऐसे आ जाएगा, बी सी के साथ भी माइनस बी सी था नहीं तो बी सी भी ऐसे आ गया, प्लस का ए सी भी ऐसे आ गया, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा A plus B C plus A C, ठीक। उसी प्रकार थर्ड पार्ट है two P square Q square minus three P Q plus four, ये एक पद है।
इसमें जोड़ना है आपको five plus seven P Q minus three P square Q square, ठीक है। तो इसको पहले तो मैंने पहले लाइन पे ऐसे लिख दिया जो है ही two P square Q square minus three P Q plus four. अब देखो अगली लाइन में क्या है, अगली लाइन में पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर दिख रहा है कहीं पे, हाँ जी दिख रहा है पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, लेकिन क्या है माइनस का थ्री वाला है, तो minus three P square Q square तो लिख दिया। अगली चीज़ क्या है, पी क्यू दिख रही है इसमें कोई चीज़, हाँ जी दिख रही है, तो प्लस का सेवन पी क्यू और नंबर्स के नीचे क्या आएंगे, नंबर ही आएगा, यहाँ प्लस का फाइव था तो इसके नीचे क्या आ जाएगा, ये प्लस का फोर आ गया, ठीक है। सॉरी यहाँ पे प्लस का फोर था तो इसके साथ क्या आ गया, ये प्लस का फाइव आ गया। अब आप इसको सिंपल सा सॉल्व करिए, पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर तो ऐसे देखो, अब ये माइनस थ्री और प्लस टू है, यहाँ पे रफ कैलकुलेशन माइनस थ्री और प्लस टू क्या हो जाएगा, थ्री में से टू गया तो कितना बन जाएगा वन, लेकिन चिन्ह किसका आता है, जो नंबर क्या होता है बड़ा होता है, तो बड़ा कौन सा नंबर है इसमें थ्री बड़ा है तो क्या आएगा इसमें माइनस का आएगा ना, तो माइनस का वन, यानी कि माइनस वन लिखने की तो जरूरत है नहीं, तो ये minus P square Q square, ठीक है। उसी प्रकार सेवन माइनस थ्री अगली चीज़ है, सेवन माइनस थ्री आपको पता है कि क्या होता है, फोर होता है, तो फोर पी क्यू, ये plus four plus five nine है, तो सिंपल सा है। तो आपको पता होना चाहिए कि कब प्लस लिखना है और कब माइनस लिखना है। प्लस माइनस आप अपनी पिछली क्लासेस में सीख चुके हैं कि बड़े में से छोटा नंबर घटाने पे साइन किसका आएगा, छोटे में से बड़ा घटाने पे साइन किसका आएगा, ये आपको पता है, ठीक है। उसी प्रकार आप इसका फोर्थ पार्ट होमवर्क में आप ट्राई करेंगे, ट्राई करिएगा, नहीं आएगा तो आप मुझको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। क्वेश्चन नंबर फोर में बच्चों कि twelve A minus nine A B plus five B minus three में से four A minus seven A B plus three B plus twelve को घटाइए, माइनस कराना है। जिसमें बोलूँ कि सेवन, सेवन में से आपको थ्री माइनस करना है तो सेवन माइनस थ्री, तो इसमें से ये माइनस करना है। तो पहले आप लिख दीजिए कि इसमें से क्या माइनस करना है, twelve A minus nine A B plus five B minus three मैंने लिख दिया। इसमें से क्या घटाना है उसके नीचे लिख दीजिए। ए वालों के नीचे ए वाली चीज़ आएंगी, ए बी वालों के नीचे ए बी वाली आएंगी, बी वालों के नीचे बी वाली आएंगी और नंबर्स के नीचे नंबर आएंगे। तो ए में क्या है, इसमें फोर ए है, फिर माइनस नाइन ए बी है तो यहाँ पे क्या है माइनस सेवन ए बी है, यहाँ पे प्लस का फाइव बी है तो यहाँ पे क्या है प्लस का थ्री बी है, यहाँ पे माइनस थ्री है तो यहाँ पे क्या है प्लस का ट्वेल्व है, ठीक है। आप क्या करेंगे, इसको घटाना है। जब आप इसको घटाते हैं तो इनके क्या हो जाते हैं, साइन चेंज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं इनके साइन चेंज हो जाते हैं। जो नीचे वाले हैं जिसको हम घटा रहे हैं उसके क्या बन जाएंगे, क्या बदल जाएंगे, चिन्ह बदल जाएंगे। बस आपको चिन्ह बदलने का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। कैसे बदलेंगे इसके चिन्ह, देखो प्लस के आगे भी तो कोई चिन्ह नहीं था, तो जब कोई चिन्ह नहीं होता तो क्या बताया था वो क्या होता है, फोर के आगे कोई चिन्ह नहीं था तो क्या बताया था प्लस का है, तो जब प्लस का उल्टा क्या हो जाएगा माइनस, ये माइनस है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा प्लस, ये प्लस का उल्टा क्या हो जाएगा माइनस, ये प्लस है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा माइनस। अब ये क्वेश्चन क्या बन गया कि twelve A minus four A बन गया, क्योंकि माइनस का चिन्ह मेन हो गया। Twelve A minus four A, twelve में से फोर गया एट ए आ जाएगा।
उसी प्रकार ये वाला दूसरा वाला बन गया आपके पास माइनस नाइन और ये प्लस सेवन, माइनस नाइन और ये प्लस सेवन बन गया। तो यानी कि नौ में से सात गया, कितना बन जाएगा ये? दो चिन्ह किसका आएगा ये? माइनस नाइन प्लस सेवन के कितना आएगा चिन्ह? बड़ा नंबर कौन है? नाइन है ना, नाइन के आगे कौन सा? माइनस टू, तो माइनस टू ए भी बन जाएगा। उसी प्रकार ये फाइव माइनस थ्री बन गया, तो पाँच में से तीन गया दो, तो प्लस का ही चिन्ह आएगा, जो नंबर बड़ा होता है पाँच में से तीन जाने पे दो ही आएगा, टू भी। और उसी प्रकार माइनस थ्री और minus twelve, minus three minus twelve क्या हो जाएंगे? माइनस माइनस का क्या होता है? प्लस में हो जाता है, और चिन्ह किसका आता है? माइनस का ही आता है, तो ये माइनस फिफ्टीन आ गया, ठीक है। उसी प्रकार इसका सेकंड पार्ट है, बी पार्ट है कि five x y minus two y z minus two z x plus ten z ten x y z में से three x y plus five y z minus seven z x को घटाइए। तो आप उसको घटाएंगे five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z को घटाओ। Three x y plus five y z minus seven z x इसको घटाएंगे तो मैंने बोल दिया एक्स वाई वालों के नीचे एक्स वाई लिखिए, वाई जेड वालों के वाई जेड लिखिए, जेड एक्स के नीचे जेड एक्स रखिए, जिसके नीचे कोई नहीं उनको एज it is रहने दीजिए, ठीक है, उनको ऐसे रहने दीजिए। तो आप क्या करिए, इनके चिन्ह सबसे पहले मैंने बोला है चिन्ह बदलने, तो यहाँ पे जब थ्री के आगे कोई चिन्ह है तो प्लस का है इसका मतलब, तो इसका चिन्ह बदल के क्या हो जाएगा? माइनस, ये प्लस तो दिख ही रहा है, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस तो ये क्या दिख रहा है आपको? प्लस दिख रहा है, ठीक है। अब इधर कोई नहीं है ना, तो आपको इधर कोई चिन्ह नहीं बदलने हैं, इसके नीचे कोई नहीं है तो इसको नहीं बदलना है। आप ऐसे नहीं कि आप इसको भी माइनस लिखते हैं, ऐसा नहीं करना है, इसके नीचे कुछ नहीं है, इसके साथ माइनस होने के लिए आप उसका चिन्ह बदलेंगे ही नहीं, जिसके लिए पेयरिंग नहीं हो पा रही है, ठीक है। तो फाइव माइनस थ्री कितना होता है? टू, तो टू एक्स वाई आ गया। माइनस टू और माइनस फाइव क्या होता है? माइनस का सेवन होता है, तो माइनस सेवन वाई जेड आ गया। अब ये माइनस टू और प्लस का seven, minus two plus seven क्या बनाएगा? प्लस का फाइव बनाएगा, यानी कि सात में से दो जाएगा तो क्या बन जाएगा? ये पाँच बनेगा, और ये टेन एक्स वाई जेड ये एज it is रहेगा, ठीक है। इसके बाद इसका हम करने वाले हैं सी पार्ट। सी पार्ट में है कि eighteen minus three p minus eleven q plus five p q minus two p q square plus five p square q में से ये वाली चीज़ें घटाओ, ठीक है, ये वाली चीज़ें घटाओ। माइनस का क्या है इसमें? टेन है, इतना आपको घटाना है इसमें माइनस टेन। तो आप घटाइए, देखो पहले तो मैंने वही लाइन लिख दी जो शुरू की लाइन है, अब मैं अगले लाइन में चेक करूँगी तो ये माइनस का टेन है, यहाँ पर आपको दिख नहीं रहा होगा क्लियरली, ये माइनस का टेन है, ठीक है, लास्ट। तो आप नंबर के नीचे नंबर लिखिए, तो अठारह है, इसमें क्या है, नंबर कौन है इसमें? टेन है, लेकिन कैसा है, माइनस का टेन लिख दिया। अगले में क्या है, थ्री पी है, तो इसके लिए क्या है अगला, पी के नीचे क्या आएगा, माइनस एट पी आएगा। या इलेवन क्यू है तो इसके नीचे क्या आएगा, सेवन क्यू आएगा, क्यू वाला टर्म देखेंगे। अगला यहाँ फाइव पी क्यू है तो इसके लिए कौन सा आएगा, माइनस थ्री पी क्यू आएगा। इसके लिए अगला क्या है, two p square p q square है तो इसके लिए फाइव पी क्यू स्क्वायर आएगा। इसके लिए क्या है, फाइव पी स्क्वायर क्यू है तो फोर पी स्क्वायर क्यू आएगा। ये ध्यान रखना है आपको, पी पी क्यू स्क्वायर और पी स्क्वायर क्यू ये अलग अलग है, इनको ऐसे नहीं कि इनके नीचे ज़बरदस्ती रख दिया आपने, ठीक है, ऐसा नहीं है।
ये पी क्यू स्क्वायर है, पी क्यू स्क्वायर के नीचे पी क्यू ही स्क्वायर ही आएगा और एक पी स्क्वायर क्यू है तो पी स्क्वायर क्यू के नीचे पी स्क्वायर क्यू ही आएगा, ठीक। रख दिए सारी चीज़ें। अब आपका सबसे पहला काम होता है कि चिन्हों को परिवर्तित करना। ये माइनस है तो ये क्या हो जाएगा प्लस, ये माइनस तो ये क्या हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, ये माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस। अब देखो अठारह प्लस दस, एटीन प्लस टेन कितना हो गया, एटीन, ट्वेंटी एट हो गया, ये लिख दिया हमने। अगला आपके पास माइनस थ्री और एट, अगली चीज़ है माइनस थ्री प्लस एट, तो क्या आठ माइनस तीन क्या बनाएगा, फाइव बनाएगा, तो ये फाइव पे आ गया। अगला आपके पास माइनस इलेवन माइनस सेवन, तो क्या बनाएगा, माइनस का ये एटीन बनाएगा, तो माइनस एटीन क्यों आ गया। अगला आपके पास फाइव और ये थ्री तो एट आ गया, एट पी क्यू आ गया। अगला है आपके पास माइनस टू और माइनस फाइव, तो क्या आ जाएगा, माइनस सेवन आ जाएगा। अगला आपके पास फाइव और क्या है प्लस का फोर, तो अगला आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा आपके पास यहाँ पे आ, ये माइनस में, सॉरी फाइव माइनस फोर, तो क्या आ जाएगा, फाइव माइनस फोर कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। तो वन लिखने की तो ज़रूरत नहीं होती है, अंडरस्टूड होता है वो कि पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर होगा। वन लिखना चाहो तो आप लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ऐसे लिखने की इसमें ज़रूरत होती है नहीं। तो यहाँ पर आपकी प्रश्नावली ये 9.1 कंप्लीट होती है, आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये एक्सरसाइज है। Thanks for watching my videos.